एवरीवन, स्वागत है आप सबको फिर से एक नए वीडियो पर। आज हम लोग देखेंगे algebra से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण formula जो कि सभी एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। ये formula आपको याद कर ही लेना चाहिए ताकि कोई भी एग्जाम हो, कोई भी क्वेश्चन रहे, उसको इस formula पर रख करके आप आसानी से उस क्वेश्चन को सॉल्व कर लें। आइए देखते हैं formula. पहला है ए प्लस बी का होल स्क्वायर। क्या लिखेंगे इसको? तो इसको लिखा जाता है A square plus B square plus two A B. अब टू ए बी को आप बीच में भी लिख सकते हैं या बाद में भी लिख सकते हैं। इसको यहाँ पे लिखिए या यहाँ पे लिखिए, बात एक ही है। दूसरा देखेंगे ए माइनस बी का होल स्क्वायर। क्या लिखेंगे? A square plus B square और माइनस टू ए बी, इस तरह से लिख लेंगे टू ए बी। अब ए अगला formula है x plus A x plus B, x plus A x plus B रहे तो क्या लिखेंगे इसको? तो ये हो जाएगा x square plus bracket A plus B bracket close x और प्लस ए इंटू बी, ये हो जाएगा आपका। फिर आगे बढ़ेंगे इसमें तो अगला देखेंगे ये formula दिख रहा है, माइनस है यहाँ पे, तो ध्यान दीजिएगा ये हो जाएगा एक्स स्क्वायर प्लस, प्लस तो रहेगा ही यहाँ पे। अब लिखेंगे ए माइनस बी, बी का सिंबल क्या है? माइनस है, तो माइनस लिख लीजिए यहाँ पे, और एक्स तो रहेगा ही रहेगा, अब माइनस हो जाएगा। अब यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, अगर मैं किसी एक टर्म के साथ माइनस है तो माइनस हो जाएगा ए इंटू बी। सेम इसको भी देखेंगे तो ये हो जाएगा आपका एक्स स्क्वायर। अब देखिए इसमें क्या है ना आपका, तो यहाँ पे माइनस है, पहला ही टर्म माइनस है, तो यहाँ पे ए के साथ माइनस लगाएंगे तो बाहर ले लेंगे, तो सीधे सीधे याद कर लीजिए यहाँ पे माइनस रहेगा, तो ये क्या हो जाएगा ए माइनस बी, और यहाँ पे लिखेंगे हम एक्स, और ये हो जाएगा आपका माइनस ए इंटू बी। इस तरह से सिंपली लिख लेंगे हम। आगे बढ़ेंगे तो अगला क्या है, दोनों में माइनस है, तो यहाँ पे देखेंगे तो एक्स स्क्वायर माइनस ये हो जाएगा ना आपका A plus B, A plus B और ये एक्स रहेगा, और यहाँ पे प्लस हो जाएगा। देखिए ए के साथ भी माइनस, बी के साथ भी माइनस, तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा ए इंटू बी। यहाँ तक समझ में आया आपको। अब आगे बढ़ेंगे, A plus B plus C का होल स्क्वायर दिया हुआ है, तो इसको कैसे लिखेंगे? तो इसके लिए formula होता है एकदम सिंपल सा। तो देखिए क्या होता है, तो इसके लिए लिखिए ए स्क्वायर प्लस, पहले ए स्क्वायर लिखेंगे, फिर बी स्क्वायर, फिर प्लस सी स्क्वायर, और फिर प्लस करेंगे और दो लिख करके ब्रैकेट में A B plus B C plus C A, A B plus B C plus C A, बस ये आपका formula हो गया। ए प्लस बी का होल क्यू है, कैसे लिखेंगे? तो इसको लिखा जाता है ना, ए प्लस बी का होल क्यू को क्या लिखा जाता है, तो इसको A cube plus B cube प्लस देखिए A cube plus B cube plus three, आप चाहें ना तो इस यहाँ से आप इसको चेंज भी कर सकते हैं। यहाँ से हम लिखेंगे ना A cube plus B cube plus three A B और ब्रैकेट में लिख लीजिए ए प्लस बी, बस ऐसे लिख लीजिए। इसको चाहें तो आप इसको मल्टीप्लाई करके भी लिख सकते हैं। इसी तरह से सेम यही वाला प्रोसेस यहाँ पे अप्लाई करेंगे, लेकिन यहाँ पे माइनस है तो A cube minus B cube minus three A B, और ब्रैकेट में क्या रहेगा ए, ए माइनस बी, तो ए माइनस बी ऐसे लिख लीजिए। अब देखिए ये वाला formula इसको कैसे लिखेंगे, तो इसको लिखा जाता है ऐसे, ए माइनस है तो लिखिए minus B, A minus B हमने लिख लिया। अगले ब्रैकेट में लिखेंगे A square plus A B plus B square, या इसी है A cube minus B cube के जैसा है, इसको भी लिखना है, लेकिन बस यहाँ पे चेंजिंग करना है क्या, तो ए माइनस की जगह पे यहाँ पे हमको लिखना पड़ेगा प्लस, ये हो गया आपका। हाँ, इसमें क्या लिखना है ना, तो यहाँ पे लिखना है A square minus A B और प्लस बी स्क्वायर, इस तरह से सिंपली लिख लिया आपने। अब देखिए एक formula आता है ना, A cube plus B cube plus C cube minus, ये क्यूब है याद रखिएगा, ये क्यूब है, तो इस तरह से रहता है। इसको कैसे लिखा जाता है, तो इसके लिए लिखना पड़ता है आपको एक ब्रैकेट में A plus B plus C और अगले ब्रैकेट में लिखना रहता है A square plus B square plus C square minus A B minus B C और माइनस सी ए, ये आपका formula हो जाएगा। तो सिंपली आप इस तरह से formula इसको लिख सकते हैं। एक formula होता है x plus A, x plus B और x plus सी अलग अलग ब्रैकेट में। इसको कैसे लिखेंगे आप, तो इसको ध्यान से देखिएगा। इसको लिखा जाता है ना, ये तो इस लाइन में अटेगा नहीं तो हम यहाँ पे लिख ले रहे हैं, ठीक है। तो इसको लिखेंगे एक्स क्यूब, फिर आपको लिखना है प्लस ब्रैकेट में A plus B plus C, A plus B plus C और एक्स स्क्वायर लिख लेना है, एक्स स्क्वायर, फिर आपको लिखना है ब्रैकेट, यहाँ पे लिख लीजिए, ब्रैकेट लगा लीजिए A B plus B C plus C A, इस तरह से लिखिए और बाहर फिर ब्रैकेट लगा करके यहाँ पे एक्स लिख लीजिए और लास्ट में आपको लिख लेना है यहाँ पे ए बी सी। आशा करता हूँ ये वाला formula आपको समझ में आया होगा। जब भी x plus A, x plus B, x plus C रहे तो आप इस तरह से उसको ब्रेक कर सकते हैं। फिर a plus B plus C equal to zero हो तो इस कंडीशन में A cube plus B cube plus C cube equal to होता क्या है, तो थ्री ए बी सी। तो इस तरह से चौदह formula हमने इस video में देखने का प्रयास किया है। आशा करता हूं कि ये चौदह formula आपको अच्छी तरह से समझ में आया होगा। कहीं पर भी कोई त्रुटि है, formula लिखने में कुछ गलती हुई है, जरूर कमेंट करके बताइएगा। अगर मैं video अच्छा लगा है तो दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा। चैनल पर नए हैं चैनल को भी आपसे हाथ जोड़ करके निवेदन है सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट video में कुछ नए प्रश्नों के साथ। Thank you, best of luck.